दीप मॉर्निंग रिकॉर्ड हाइस पे हम जापानीज market को देख रहे थे। ये जो एकाएक नौ सौ हजार पॉइंट्स की करेक्शन आई है, गिरावट आई है, क्यों आई है?
डेटा के दम पर ये आपको होते हुए दिख रहा है। उनका Q four GDP data आया, टेक्निकली जापान ने रिसेशन अवॉइड कर लिया। बेसिकली अगर आपके दो क्वार्टर नेगेटिव GDP डेटा आते हैं तो आप एक रिसेशन में आ जाते हैं, बट इनका जो Q four GDP data आया है वो पॉजिटिव आया है, 0.4% की ग्रोथ रही है। अब आप कहेंगे ग्रोथ रही है तो अच्छी बात है, डेफिनेटली अच्छी बात है, बट फिर उसका जो नॉक ऑन इफेक्ट है उसका आप इम्पैक्ट देख रहे हैं। इनका येन उछलकर एक महीने की ऊंचाई पर आया है, क्योंकि जापान एक्सपोर्ट बेस्ड इकोनॉमी है तो जब भी येन में उछाल आता है उसकी वजह से स्टॉक markets पर थोड़ा दबाव आता है। दूसरी स्पेकुलेशन बाजार में ये चल रही है कि अगले हफ्ते बैंक ऑफ जापान की पॉलिसी है और क्योंकि अब आपका ग्रोथ का आंकड़ा आते हुए दिख रहा है तो ये एक संभावना है कि अगले हफ्ते की पॉलिसी से bank of Japan rate hike करके जो उनका नेगेटिव रेट साइकिल है उसको बंद कर सकता है। आपको याद होगा Japan only major global economy है जो अभी भी नेगेटिव रेट साइकिल में चल रही है, तो अगले हफ्ते क्या शायद bank of Japan negative interest rates policy खत्म कर सकता है, इस पर स्पेकुलेशन चल रही है। तो इसके चलते चलते हम देख रहे हैं करीब हजार पॉइंट का फॉल आपको आज सुबह निके में आते हुए दिख रहा है। बट खबर इनके लिए अच्छी है, Q four GDP का डेटा एक्चुअली पॉजिटिव ही आपको आते हुए दिखा है। बाकी ग्लोबल संकेत देखें तो कोई ऐसे खराब ग्लोबल संकेत नहीं आए। शुक्रवार को जरूर आपने अमेरिका में थोड़ी मुनाफा वसूली आती हुई दिखी, बट उससे पहले गुरुवार को रिकॉर्ड तेजी थी अमेरिकी बाजारों में। नेट नेट अगर आप देखेंगे तो दो दिन में डाउ आपके लिए सत्तर अंक ऊपर ही है जिन लेवल्स पर हम थर्सडे को छोड़ के गए थे। बट नॉनदलेस हमने देखा गुरुवार को एक सौ तीस अंकों का उछाल आया था और उसके बाद शुक्रवार को करीब सत्तर अंक नीचे डाउ फिसला है। नासडैक में दोनों दिन बड़ा एक्शन हुआ, डेढ़ परसेंट का उछाल गुरुवार को था और उसके बाद करीब सवा परसेंट आपको टूटते हुए नासडैक दिखा। तो उस हिसाब से देखेंगे तो ज़रूर शुक्रवार का जो सेशन था वो अमेरिकी बाजार के लिए थोड़ा कमज़ोर आपको आते हुए दिखा था। इनफैक्ट अक्टूबर के बाद डाउ का सबसे खराब हफ्ता था, हालांकि इस खराब हफ्ते में सिर्फ एक परसेंट ही नीचे डाउ है ऑन अ वीकली बेसिस, कुछ ऐसी बड़ी गिरावट नहीं आई। एस एंड पी 500 आपका ऑलमोस्ट फ्लैट ही था। नासडैक में जरूर शुक्रवार की गिरावट के साथ सवा परसेंट का वीकली फॉल भी आपने बनते हुए देखा। uh, सबसे बड़ा कल्प्रिट था इसमें NVIDIA, जो ऑलरेडी रिकॉर्ड तेजी दिखा रहा था, बहुत बड़ा एक्शन इसमें आता हुआ दिखा था। इस पर साढ़े पांच परसेंट की गिरावट आपने फ्राइडे के सेशन में आती हुई देखी और क्योंकि NVIDIA का शेयर गिरा इसलिए फिर बाकी सेमीकंडक्टर शेयर्स में भी आपको गिरावट आती हुई दिखी। हालांकि अब स्पेकुलेशन बाजार में चल रहा है कि NVIDIA का शेयर जल्द स्टॉक स्प्लिट यहां पर आपको हो सकता है, वन इस टू टेन के स्टॉक स्प्लिट का अनुमान बाजार चला रहा है, जैसे जैसे थाउजेंड डॉलर्स के करीब आपको स्टॉक प्राइस आते हुए दिखेगा। इसके अलावा एक बड़ा फैक्टर था अमेरिका में, इनके फरवरी का जॉब्स डेटा आते हुए दिखा था और ये जॉब्स डेटा अनुमान से काफी ज्यादा था। पौने तीन लाख नई जॉब्स जोड़ी गई हैं, अनुमान दो लाख का था, तो पिचहत्तर हजार जॉब्स अनुमान से ज्यादा जोड़ी गई हैं। तो फिर वहां से बाजार में स्पेकुलेशन बढ़ा कि शायद अब जून में भी फेड रेट कट नहीं करे अगर इतना मजबूत आपका जॉब्स डेटा आते हुए दिख रहा है। बट उसके सामने बेरोजगारी बढ़कर 3.9% पर आई है, अनुमान 3.7% का था। तो थोड़ा मिला जुला जॉब्स डेटा आते हुए दिखा है, बाजार डिसाइड नहीं कर पा रहा है क्या डायरेक्शन इस पर लेनी है। इनफैक्ट इस डेटा के बाद हमने देखा कि बॉन्ड यील्ड थोड़ी और फिसली है, अब 4.05% पर आ गई है, तो काफी करीब है वो चार परसेंट के मार्क पर।
डॉलर इंडेक्स आठ हफ्ते के निचले स्तर पर है, इस पर रखिए नजर। कमोडिटी बाजार में बड़ा एक्शन हो रहा है, सोने हम देख रहे हैं लगातार रिकॉर्ड तेजी बना रहा है, नौ ट्रेडिंग सेशन से एक्शन है, डेढ़ सौ डॉलर उछला है। हमारे बाजार में हमने देखा है छियासठ हजार के ऊपर पहली बार क्लोजिंग मिली है, तो वहां पर जबरदस्त एक्शन बना हुआ है। कच्चे तेल में ढाई परसेंट की वीकली गिरावट है, तो एज सच कोई परेशानी वाले संकेत हमारे लिए नहीं आ रहे हैं। डेटा के लिहाज से ये भी अहम हफ्ता है GlobalMarkets के लिए, क्योंकि यूएस का इन्फ्लेशन डेटा आने वाला है, इसके अलावा पीपीआई और रिटेल बिक्री के आंकड़े आएंगे, यूके का GDP डेटा आने वाला है, तो बहुत एक्शन पैक्ड वीक है। बट हाँ, जापान में खबर अच्छी है उनकी ग्रोथ को लेकर, बट उसका नेगेटिव नॉक ऑन इफेक्ट बाजार में आपको एक बार के लिए आते हुए दिख रहा है। और अमेरिका में भी ठीक ठाक सेशन था, बट हाँ थोड़ा डेटा अभी भी दर्शा रहा है कि शायद जून रेट कट जो बाजार अब मानने की कोशिश कर रहा है उसकी गारंटी नहीं है।
ऑलराइट, चलिए दीप, thank you so.